कौंग्रेस मुक्त भारत अब एक संकल्प है पियम मोदी मोदी ने गुरुवार को उत्तरी गोवा के मापुसा शहर में अपने चुनावी भाषण की दोरान कौंग्रेस मुक्त भारत वाक्यान्ष का प्रयोग किया सत्ता रुट भारतिय जन्तापाटी के प्रचार के लिए गोवा आए मोदी ने कहा कि गोवा उनकी राजनतिक यात्रा के लिए भागेशाली साबित हुआ है मुझे भगवान बोदगेश्वर द्वारा असीम रूप से आश्रवात दिया गया है कि मेरे जीवन के महतपूनक शनों में गोवा ने एक नरनायक भूमिका निभाई है मैं अभी जिस रोल में हूँ उसका सफर गोवा से ही शुरू हुआ है जून 2013 में यहां भाजपा राश्टिय कारणी की बैठक हुई थी जब मैं जून 2013 में गोवा में था तब भाजपा ने मुझे लोग सभा चुनाव के लिए चुनाव प्रचार समिती के प्रमुक के रूप में नामित किया था मोदी ने अपने भाशन में का उसके बाद मुझे प्रधान मंत्री पत के उमिद्वार के रूप में नामित किया था या एक प्रेणा थी जो गोवा की इस भूमी से निकली थी पूररक्षा मंत्री स्वर्गे मनुहर परिकर ने यहां मेरी बैठक आयोजित की थी इस बैठक में मैंने यह वाक्यांश अनायासी कह दी नारा था कॉंग्रेस मुक्त भारत यह शब्द गोवा की मिट्टी से निकला है एक ऐसी भूमी जिसे संतों ने आशिरवात दिया है यह मुहावरा अब भारत के करोडों लोगों के बीच एक संकल्प बन गया है प्रधान मंत्री थोड़ी दूरी पर स्थत चुनावी रैली स्थल के रास्ते में मापुसा में भगवान बोदगेश्वर मंदिर में भी पूरा अर्चना करने गए